नमस्ते साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल माँ प्रकृति में। दोस्तों, फरवरी मार्च का मौसम फूलों के लिए तो अच्छा होता ही है, लेकिन साथ ही साथ हमारे जो पौधे डॉर्मेंसी में चले जाते हैं जाड़ों में या जिनमें पत्तियाँ झड़ जाती हैं, उनके लिए भी ये मौसम बहुत अच्छा होता है। आप ये देख रहे हैं मेरी पान की बेल, जो कि जाड़ों में बहुत ही इसमें पत्ते कम रह गए थे, अब इसमें नए नए पत्ते आने लगे हैं और इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ होनी शुरू हो गई है। तो इस तरीके से हमारे कई पौधे हैं। ये मेरा पीस लिली का पौधा है। वैसे तो ये हमेशा ही हरा भरा रहता है, लेकिन इन दिनों इसमें नए पत्ते आने लगते हैं और गर्मी के मौसम में इसमें वाइट कलर के सुंदर सुंदर फूल भी खिलेंगे। ये आप देख रहे हैं, इसमें पत्तों में एक चमक सी भी आ रही है और अंदर की तरफ छोटे छोटे पत्ते इसमें नए निकलने शुरू हो गए हैं। और इसी तरीके से ये जो मेरी चमेली की बेल है, ये जहाँ से मैंने इसकी पहले कभी कटिंग करी होगी, यहाँ पर ये इसमें नए नए शूट्स आ रहे हैं, नई नई ग्रोथ दिखाई दे रही है। हालांकि मैं इसको काट दूंगी, यहाँ से मुझे ज़रूरत नहीं है, ये मेरी सीधी ऊपर जा रही है। तो इसी तरीके से हमारे सभी पौधों में नई ग्रोथ आनी शुरू हो जाती है। तो जब पौधों में नई ग्रोथ आनी शुरू हो जाती है, इतनी लंबी डॉर्मेंसी के बाद ये अब जगे हैं, तो अब इनको खाद की ज़रूरत है। जैसे हम लंबी नींद से जगते हैं या सोकर उठते हैं तो हमें खाने की भूख लगती है, तो उसी तरीके से हमारे इन पौधों को भी अब अलग न्यूट्रिशन चाहिए, अलग फूड चाहिए, ताकि साल भर ये जो है पौधे हमारे हरे भरे बन रहे हैं और इनकी ग्रोथ अच्छी रहे। तो हमारा आज का वीडियो इसी बात पर रहेगा कि हमारे इन पौधों को हम कैसे खाद दें, हम इनके साथ इस समय क्या-क्या कर सकते हैं, हम इनकी प्रूनिंग कर सकते हैं अच्छी तरह से, हार्ड प्रूनिंग, सॉफ्ट प्रूनिंग, जैसे भी पौधे की डिमांड है। हमको अगर पौधा उसकी repotting करनी है तो आप उसको रिपॉट भी कर सकते हैं। अगर पौधे को divide करना है, जैसे अभी आपको दिखाया मैंने पीस लिली का पौधा, इसको हम divide कर सकते हैं, और फॉक्सटेल फर्न, और इस तरीके से कई पौधे हैं जिनको आप divide कर सकते हैं। तो आप इस मौसम में ये काम कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरा गुड़हल का पौधा है, इसकी भी पत्तियां बिल्कुल पूरी तरह हट गई थीं, बिल्कुल झड़ गई थीं। अब इसमें नई नई ग्रोथ आनी शुरू हो गई है। तो देखिए, मैं अपने इस पौधे की repotting तो नहीं कर रही क्योंकि इसको मैंने लास्ट ईयर रिपॉट किया था। रिपॉट करते समय आप इसकी जड़ें जो जैसे रूट बाउंड हो जाता है तो उन जड़ों को काट सकते हैं और फिर दोबारा से मिट्टी तैयार करके लगा सकते हैं। इस विषय पर मेरा दूसरा वीडियो है एक, गमले की मिट्टी कैसे तैयार करें, आप उसे देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने इस पौधे जो गमला था इसको वन थर्ड खाली कर दिया और वन थर्ड खाली करने के बाद जितनी भी मिट्टी थी उसकी आधी मैंने उसमें वर्मी कंपोस्ट डाली है और जो बाकी जगह बच रही थी उसमें मैंने जो मेरा किचन वेस्ट के साथ जो मैंने मैन्योर तैयार करा था उसके साथ मिलाकर मिट्टी डाली हुई है। और इसी तरीके से मेरा ये सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट है, इसको भी मैंने वन थर्ड के करीब खाली कर लिया है। आप देख रहे हैं ये भी काफ़ी इस समय रूट बाउंड सा ही हो रहा है, लेकिन मैं इसको भी अभी नहीं कर रही क्योंकि ये भी मैंने एक बार मैं कर चुकी हूँ इसको जो है इसकी जो repotting है कर चुकी हूँ। तो मैं अब इसमें इस तरीके से ही बस वन थर्ड खाली करके और इसमें ये खाद वर्मी कंपोस्ट और इसमें ये मैंने खाद वाली मिट्टी अपनी जो मैंने घर में ही तैयार करी है किचन वेस्ट से और गार्डन वेस्ट से, ये मैंने मिलाकर डाल दी। इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा डीएपी, नीम खली भी आप डाल सकते हैं। पौधों में इस तरीके से खाद देने के बाद बहुत ज़रूरी है कि उनमें ऊपर तक पानी पूरा भर दिया जाए, क्योंकि खाद गर्म होती है तो इसलिए अगर हम पानी दे देंगे तो इनकी जड़ों को जो है वो खाद की गर्मी से वो बची रहेंगी। तो इस तरीके से हमारे पौधों को भोजन भी मिल गया और पानी भी मिल गया। और आप ये देखिए, ये मेरा अपराजिता का पौधा है, इसमें भी मैंने देखिए प्रूनिंग कर दी थी। ये आप देख रहे हैं जहाँ जहाँ से मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग करी हुई थी वहाँ से इसमें नई नई ग्रोथ आनी शुरू हो गई है। तो इस तरीके से आपके जो भी प्लांट्स हैं, जो भी पेरेनियल प्लांट्स हैं या चंपा के, नीम के या मोगरा के और जैसे भी आपके प्लांट्स हैं जो इस समय इन गर्मियों में इनमें अब फूल आएंगे या परमानेंट प्लांट्स हैं, आप इस तरीके से उनकी प्रूनिंग कर सकते हैं। ये मेरा गुड़हल का पौधा है, इस पे येलो कलर का बड़ा, बहुत ही बड़ा और बहुत ही सुंदर फूल आता है। ये भी मैंने आपको कई बार दिखाया होगा। इसकी भी मैं हार्ड प्रूनिंग कर चुकी हूँ और आप इसमें देख रहे हैं कि इसमें बहुत ही अच्छे से छोटी-छोटी ग्रोथ होनी शुरू हो गई है। और ये मेरा फॉक्सटेल फर्न है, इसको मुझे divide करना है। तो देखिए मैंने आपको पहले बताया था अभी कि इस मौसम में हम अपने पौधों को चाहे तो divide कर सकते हैं। तो इसके लिए इन पौधों को, जिस भी पौधे को आपको divide करना है, रात भर आप इसको टब में रखें ताकि पानी जो है वो नीचे से ऊपर तक पूरा पहुंच जाए। तो उससे क्या होगा, इसकी जो जड़ें हैं वो थोड़ी ढीली हो जाएंगी और जब वो ढीली हो जाएंगी तो आप पूरा का पूरा प्लांट बाहर निकाल कर उसको इस तरीके से अलग आप कर सकते हैं आराम से। तो इससे पौधे की जड़ों को कोई नुकसान नहीं होगा। तो मैंने यहाँ एक प्लांट से अपने दो प्लांट बना लिए और ये देखिए इसकी जड़ों में ये राइबोसोम्स होते हैं जिसके कारण इसको पानी की कम ज़रूरत होती है।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपने पौधों को divide भी कर सकते हैं। और ये देखिए मेरा आज ये मेरा जरबेरा का प्लांट, इसमें देखिए एक साथ कई सारे फूल खिले हुए हैं। दो तीन दिन से मैं देख रही थी, इसमें कम से कम पाँच छः फूल खिले हैं। ये फूल इसका ख़त्म हो गया था तो इसको मैंने पूरा निकाल दिया है। और इसमें अंदर की तरफ भी इसमें एक कली दिखाई दे रही है, अगर आप देख पा रहे हो तो। तो इसमें इस समय लगभग छः से सात फूल एक साथ खिले हुए हैं। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे मेरा ये प्यारा सा प्लांट देखकर। और आप ये देखिए, ये मैंने अपने इन जो मेरे ये अपराजिता के पौधे थे, इनमें भी मैंने अपनी खाद पूरे डाल दी है। और अब इनको अच्छी तरह से पानी देकर मैं पूरा इनमें पानी डालूँगी। पानी इतना डालिए कि पानी इनमें से गमले में पूरा नीचे तक चला जाए और वो पानी बहने लगे। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी रोचक जानकारी के साथ। तब तक।